भेजने वाला जानता है क्या नहीं लिखा, क्यों नहीं लिखा या पढ़ने वाला जानता है। इस पत्र के भीतर कुछ न रखिए, न अपने विचार न यादें। इस पत्र के भीतर कुछ न रखिए, न अपने संबंधों की छाप, न दुख, न शिकायतें। लीलाधर जगूड़ी ने यह कविता शायद सियासतदानों को ध्यान में रखकर ही लिखी होगी, क्योंकि यह सियासतदान ही तो हैं, नेता ही तो हैं जो चिट्ठियों को जिंदा रखे हुए हैं, कभी इस्तीफा देने के लिए, कभी समर्थन देने के लिए, कभी समर्थन वापसी के लिए। मेरा प्रेम पत्र पढ़कर नाराज ना होना। इनकी चिट्ठी को देखकर लगता है कि ये नाराजगी वाली चिट्ठी है या फिर प्रेम पत्र है, मगर जो जवाब आता है वह जवाब देखकर तो ऐसा ही लगता है कि काशिद की लाश आई है खत के जवाब में। आज बात करेंगे चिट्ठियों की सियासत की। राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री, हालांकि यह पूर्व उप मुख्यमंत्री नहीं लिखते हैं, विधायक टोंक लिखते हैं, मगर इनकी हैसियत विधायकों से कहीं ज्यादा है, इसलिए इनकी चिट्ठी महत्वपूर्ण हो जाया करती है। रीट परीक्षा 2021 के पदों की संख्या 31,000 से 50,000 करने के संबंध में ये चिट्ठी उन्होंने लिखी थी। सबसे महत्वपूर्ण चिट्ठी है ये। इस चिट्ठी को लेकर लगातार जो बेरोजगार हैं वह सवाल पूछते रहते हैं कि sachin pilot ने चिट्ठी लिखी थी, उस चिट्ठी का क्या हुआ, क्या कोई जवाब आया? क्योंकि इस तरह की कई चिट्ठियां उन्होंने लिखी है। ये चिट्ठी उन्होंने विधानसभा चुनाव के दौरान जो वादा किया गया था पैरा टीचर्स, राजीव गांधी पाठशाला के मदरसा टीचर्स, शिक्षा कर्मियों को नियमित करने के लिए, उनके लिए भी लिखी थी। तो इस तरह की जो चिट्ठियां sachin pilot ने लिखी थी, बेरोजगार आंदोलन करने वाले पैरा टीचर्स, संविदा कर्मी सब इंतजार कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री ashok gehlot का जवाब क्या आया। हमने भी पूछा sachin pilot से कि क्या चिट्ठियां लिख कर भूल जाते हो या फिर मुख्यमंत्री ashok gehlot कोई जवाब भी देते हैं, क्योंकि rajasthan Tak की जनता, दर्शक यह जानना चाहते थे कि इन चिट्ठियों का क्या हुआ। sachin pilot ने कहा कि सारी चिट्ठियों का जवाब मुख्यमंत्री ashok gehlot मुझे देते हैं। फिर क्या देते हैं, क्योंकि बताना भी तो होगा, जब चिट्ठी लिखी है तो जवाब भी तो जनता को बताना होगा। मगर जो जवाब उन्होंने बताया, शायद उस जवाब को पढ़ने के बाद वह बताना उचित नहीं समझते होंगे। हर चिट्ठी में यही लिखा हुआ है कि आपकी चिट्ठी हमें मिली, इस पत्र का हमने संज्ञान लिया है, हमने इस पत्र पर आगे की कार्रवाई के लिए मुख्य सचिव को लिखा है। हमने पूछा, क्या हर चिट्ठी का जवाब यही है? उन्होंने कहा, हाँ, सरकार ऐसे ही जवाब देती है। तो क्या जनता ऐसे ही जवाब सुनना चाहती है? जो बेरोजगार, जो संविदाकर्मी, जो पैरा टीचर्स आंदोलन कर रहे हैं, वह सरकार से कुछ और सुनना चाहते हैं। सवाल उठता है कि सरकार आखिर क्यों अपने पूर्व उप मुख्यमंत्री को झांसा दे रही है? अगर सही में इस तरह का जवाब दिया है तो कि हम इस पत्र को दिखवा रहे हैं और मुख्य सचिव इस पर कार्रवाई करेंगे। बेरोजगार इंतजार कर रहे हैं, लड़कियां, महिलाएं 2013 से ज्वाइनिंग के लिए तड़प रही हैं। रीट के जो परीक्षार्थी हैं 2021 के, अभी भी उम्मीद लगाए हुए हैं और sachin pilot को जो जवाब मिला है उसके बाद शायद उम्मीदें और बढ़ जाएं, क्योंकि जवाब में यही तो आया है कि मुख्य सचिव इसका परीक्षण करवा रहे हैं। तो क्या वाकई में इसका परीक्षण करवाया जा रहा है या sachin pilot को बहला दिया गया है? यह भी देखना महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि अकेले sachin pilot चिट्ठी नहीं लिख रहे हैं। जब से sachin pilot ने चिट्ठियां लिखनी शुरू की है, चिट्ठियां लिखने वालों की बाढ़ आ गई है। अब देखिए, रघु शर्मा भी तीन चार ताबड़तोड़ चिट्ठियां लिख दिए हैं, किसानों की समस्या को लेकर, पानी की समस्या को लेकर, अस्पताल की समस्या को लेकर। इन चिट्ठियों को लेकर भी सियासत में खूब चर्चा हो रही है। लगे हाथ मुकेश भाकर भी चिट्ठी लिख दिए हैं कि वहां पर मनरेगा में भारी भ्रष्टाचार हो रहा है। अब भ्रष्टाचार की चिट्ठियों को लेकर कौन गंभीर होता है? देखिए, परवन सिंचाई योजना को लेकर बारह और उसके आसपास के विधायक और प्रमोद जैन भाया मंत्री ने भी चिट्ठी लिखी थी। चिट्ठी के बाद तीन इंजीनियर सस्पेंड हुए थे। परवन सिंचाई योजना में भारी भ्रष्टाचार का मामला सामने आया था, कहा गया, मगर ढाई महीने में बिना जांच के सीएमओ के आदेश से ऐसा कहा गया है कि तीनों इंजीनियर बहाल कर दिए गए हैं। तो इस तरह के हालात हैं इन चिट्ठियों का। तभी तो आम जनता भले ही चिट्ठियां लिखना, बांचना, पढ़ना छोड़ दी हूं, मगर ये नेता नहीं छोड़ते, क्योंकि चिट्ठियों में क्या नहीं लिखा गया है इन्हें पता होता है, और चिट्ठियों में क्यों नहीं लिखा गया है यह भी पता होता है। विचार, यादें, शिकायतें, दुख, दर्द कुछ भी लिखने का या फिर इन चिट्ठियों में होने का मतलब नहीं होता। अभी-अभी जब मैं आपको खबर दे रहा हूं तब तक एक और चिट्ठी हमारे पास आई है। यह है राज्यसभा सांसद डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा का, जो उन्होंने रणथंभौर में जहां पर प्रियंका गांधी रुकी हुई हैं उसे थोड़ी दूर बैठे हुए हैं धरने पर, और धरने पर बैठकर हाथ से ही चिट्ठी लिख दी है प्रियंका गांधी को, और यह उम्मीद कर रहे हैं हमसे कि हम डाकिया की भूमिका निभाएं और चिट्ठी को उन तक पहुंचाएं। खैर, पत्रकारों का काम होता है डाकिया बनने का, मगर हम डाकिया से कुछ ज्यादा हैं। अब जिस तरह से राजस्थान में एक खबर आई है और बलात्कार की इतनी दर्दनाक खबर आई है, हृदय विदारक खबर आई है कि पूरा राजस्थान स्तब्ध है। सरकार और समाज दोनों को सोचना चाहिए कि उस मूक बधिर नाबालिग बच्ची के साथ क्या किया गया है। आज सुबह जिसने भी अखबार पढ़ा हर कोई स्तब्ध था कि आखिर यह कैसे हो सकता है। अलवर में इसके पहले भी बलात्कार कांड हुए थे। तब राहुल गांधी जोश में थे, उन्हें लगता था कि उनके नाम पर तीन राज्यों में सरकार आई है। तब वह अलवर आकर गए थे। उसके बाद सरकार ऐसा लगा कि हरकत में आई है और सरकार ने कहा कि अब अलवर में दो एसपी होंगे। ऐसा लगा कि अलवर में समस्याएं सुधरेंगी, मगर राजस्थान की जनता की तरह शायद राहुल गांधी भी नाउम्मीद हो चुके हैं। तभी तो राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की तरफ से कोई चिट्ठी अशोक गहलोत तक नहीं आई है, ना कोई मिलने जाने की खबर आई है। बस नेता और मंत्री जा रहे हैं, मुआवजे की घोषणा कर रहे हैं। अपराधी कहां से इतना हौसला लाते हैं, यह सरकार को समझना चाहिए। हौसला तब आता है जब भरतपुर में बलात्कार की पीड़िता जहर खाकर जान दे देती है। एक नया शिगुफा राजस्थान की सियासत में और पुलिस में शुरू हो गया है कि राजस्थान में झूठे बलात्कार के मामले सबसे ज्यादा दर्ज होते हैं। यह सत्ता के शीर्ष पर बैठे नेता भी जब कहने लगे तो ऐसे में बलात्कारियों के हौसले बुलंद होते हैं। गृह मंत्रालय, वित्त मंत्रालय सब अपने पास रखे हुए हैं और वर्चुअल होकर शासन करना चाहते हैं। वर्चुअल होकर अपराधी पकड़े नहीं जाते, वर्चुअल होकर अपराधियों के हौसले नहीं तोड़े जा सकते। मुख्यमंत्री को यह समझना चाहिए कि जिम्मेदारी को बांटें। अगर खुद अपने पास सत्ता रखना चाहते हैं तो इसकी भी जिम्मेदारी उठाएं कि राजस्थान में बेटियों के साथ जो कुछ हो रहा है, आखिर उसकी जिम्मेदारी कौन उठाएगा। इनका बहुत लोकप्रिय डायलॉग है, हर गलती कीमत मांगती है, बस इनसे न मांगती है। इतना दर्द, इतना गुस्सा राजस्थान के लोगों में आज यह खबर पढ़ने के बाद है कि शायद मुख्यमंत्री ashok gehlot को इसके बारे में इल्म नहीं होगा। आज हर बेटी का बाप यह समझ रहा है कि बेटी के साथ क्या हुआ है। इस चुप्पी को वह कमजोरी न समझें। बीजेपी हमेशा की तरह देर से जागी है और प्रियंका गांधी के होटल के बाहर की नौटंकी करने के बजाय सरकार पर गंभीरतापूर्वक दबाव डालनी चाहिए ताकि इस तरह की कई बेटियों को इंसाफ मिले। मगर मैंने पहले ही कहा है आपसे, यहां सुनता कौन है। sachin pilot को वैसे एक और चिट्ठी लिखनी चाहिए। हो सकता है इस तरह का जवाब आ जाए, मगर चिट्ठियां लिखी जाती रहनी चाहिए ताकि सरकार को ऐसा लगता रहे कि कोई तो है जो समझ रहा है, कोई तो है जो सुन रहा है। राजस्थान की सियासत में इन दिनों पर्दे के पीछे यह खेल चल रहा है कि अब जो डेढ़ दो साल बचे हैं इसमें क्या किया जाए। अब कहा जा रहा है कि पचास हजार कार्यकर्ताओं को ऐसे पद बांट दिए जाएं कि गांव-गांव में कांग्रेस मजबूत हो जाए। लेकिन किसे बांटा जाए और कैसे बांटा जाए, इसे लेकर इतनी ज्यादा सियासत है कि समझ में नहीं आ रहा है कि काम कैसे हो। कांग्रेस में कोई इसका है, कोई उसका है, हर नेता का कोई ना कोई है। ऐसे में हर कोई लिस्ट लेकर घूम रहा है कि किसको पद बांटा जाए। लगातार sachin pilot के यहां भी और मुख्यमंत्री ashok gehlot के यहां भी ऐसा कहा जा रहा है कि सूचियां तैयार हो रही हैं, बन रही हैं, वहां पर दिल्ली में फाइनल की जाएगी ये सारी सूचियां। मगर मंत्रिमंडल में विस्तार के बाद कार्यकर्ताओं को मलाईदार पद बांटने के बाद झगड़ा खत्म होने वाला नहीं है। मैंने आपसे पहले ही कहा है कि झगड़ा यहां पर सत्ता में काबिज होने का है। उत्तर प्रदेश चुनाव के बाद राजस्थान की सरकार क्या करवट लेगी, क्योंकि जिस तरह के माहौल चल रहे हैं, अचानक से पिछले एक महीने में, या यूं कह लीजिए कि 2022 में आज जहां भी जिस कांग्रेस विधायक मंत्री के यहां बैठिए, एक ही आवाज आ रही है, सरकार तो अब नहीं आ रही है, सरकार तो अब नहीं आ रही है। अगर सरकार नहीं आ रही है तो फिर सरकार ला कौन सकता है, इसे लेकर भी लोग चर्चा करने लगे हैं। और यहीं से sachin pilot को उम्मीद भी दिखती है कि सरकार कैसे लाया जाए। अब 2022 राजस्थान में कांग्रेस में की सरकार कैसे लाई जाए, इस पर सारा फोकस करने वाला होगा। उधर बीजेपी में भी जो मुख्यमंत्री बनने का ख्वाब देख रहे हैं, वह भी अपनी रणनीति बनाने लगे हैं कि यही मौका है, अगले साल तो कुछ नहीं होने वाला है, इस साल जो कुछ मिल जाए, जो कुछ आ जाए, वही फाउंडेशन होगा, वही मजबूती देगा, वही खड़े होकर हम मुकाबला कर पाएंगे। इसीलिए कहा जा रहा है राजस्थान की सियासत में अब बहुत तेजी के साथ बहुत कुछ घटने वाला है। और जैसा कि मुख्यमंत्री ashok gehlot बार-बार कहते हैं, जो दिख रहा है ऐसा रहेगा जरूरी नहीं है, जो नहीं दिख रहा है वैसा भी हो सकता है। इंतजार कीजिए, देखते रहिए rajasthan Tak.